जहान लेकर आया इलाही के लिए बुके दस दिनों के बाद जॉड़न करने वाला है कोई बड़ा धमाका कलेश टीवी शो जुनूनियाट के अपकमिंग एपिसोड में हम सबी देखेंगे जहान इलाही के लिए फ्लावर्स लेकर आता है वेल फ्लावर्स लाने के पीछे जहान का एक ही रादा है कि डॉली को इलाही और जहान के रिष्टे पर डाउट न हो ताके डॉली को लगे कि जहान और इलाही के बीच में सब कुछ सॉल्व हो चुका है सबके सामने जहान इलाही को flowers देता है और साती इलाही के साथ डांस भी करता है पहले तो इलाही uncomfortable feel करती है क्योंकि इलाही को अपने पुराने दिन याद आने लगते है लेकिन डॉली के लिए इलाही और जहान सबके सामने normally behave करते हैं और अच्छे से डांस करते है इलाही और जहान को एक साथ डास करने के बाड, जॉटन जहान के पास आता है और बोलता है कि कहीं तुम्हारे पुराने दिन तो याद नहीं आ रही है ऐसे छोटी-छोटी चीज़े तो जॉटन करता ही रहता है लेकिन 10 दिनों के बाद जो कुछ भी जॉर्डन करने वाला है वो धमाके दार होने वाला है क्योंकि फिलहाल जॉर्डन के फेवर में बहुत सारी चीज़े हैं जबसे पहला जॉर्डन को ये पता चल चुका है कि जहान ही सुल्तान है इलाही जॉर्डन से डिवोस लेना चाहती है लेकिन जॉर्डन डिवोस देना नहीं चाहता है अभी देखना इंट्रेस्टिंग होने वाला कि आखिद 10 दिनों के बाद ऐसा क्या करने वाला है जॉर्डन जिससे इलाही और जहान के होश उठ जाएंगे आपको क्या कुछ कहना इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना ओपिनियन हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईए और साथी टलेविजन से जुड़ी सभी लेटिस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल को